अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए money plant का एक ज़बरदस्त फर्टिलाइज़र लेकर आई हूँ। एक ऐसा फर्टिलाइज़र जो कि आप अपने money plant को डालेंगे, वो money plant जो कि आपने पानी में लगा रखा है। वैसे तो मैंने बहुत से फर्टिलाइज़र्स बताए हैं money plant के हवाले से, अगर आपने वो वॉच करने हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल का विज़िट कीजिए और आपको जो भी विजिबल हो वो आप ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि मैंने जितने भी फर्टिलाइज़र्स बताए हैं वो सब होम रेमेडी में बनाए गए फर्टिलाइज़र्स हैं और आप जानते हैं कि होम रेमेडी में बनाए गए फर्टिलाइज़र्स पौधों के लिए कभी भी नुकसानदा नहीं होते, बल्कि इन जो फर्टिलाइज़र्स हैं इनके अज्जा से पौधों की ग़िज़ाई अज्जा पूरे होते हैं और उनकी ज़रूरियात पूरी होती है। और जैसे ही पौधों की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी होती है तो पौधे बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करने लग जाते हैं। इन फर्टिलाइज़र्स को देने का मकसद सिर्फ पौधों को ग़िज़ाई अज्जा मुहैया करना होता है। तो जो पौधे मट्टी में लगे होते हैं money plant के, उनको तो हम मट्टी के ज़रिए खुराक दे देते हैं, लेकिन जो पौधे पानी में लगे हुए होते हैं उनको फर्टिलाइज़ करने के लिए हमें पानी का इस्तेमाल ही करना पड़ता है। तो आज का जो मैं आपको liquid fertilizer बता रही हूँ, ये आप money plant के उन पौधों में डालिएगा जो कि आपने घर में पानी में लगा रखे हैं, जैसे कि प्लास्टिक की बोतल या फिर शीशे के जार। वैसे तो money plant का जो पौधा है वो अगर आपने शीशे के जार में लगा कर रखा हुआ है तो आपका पौधा बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रो करेगा, क्योंकि प्लास्टिक की बोतल या फिर जो शीशे का जार होता है, इन दोनों में अगर आप पौधे लगाकर इनका एक्सपेरिमेंट करेंगे तो आपको अच्छे से अंदाज़ा हो जाएगा कि जो money plant शीशे के जार में लगा हुआ होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रो करता है, बानिस्बत उसके जो कि प्लास्टर की बोतल में लगा हुआ होता है। तो इसकी बहुत आसान एक वजह है और वो सिर्फ इतनी सी है कि प्लास्टर की बोतल जो होती है इससे बहुत से साइड इफ़ेक्ट्स, कुछ ऐसे बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो कि पौधे की हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते। तो चलते हैं आज के फर्टिलाइज़र की तरफ। इसके लिए आपने cow dung ले लेना है। Cow dung आपने वही यूज़ करना है जो कि अच्छे तरीके से फर्टिलाइज हुआ हुआ हो, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि अगर फर्टिलाइज अच्छे से नहीं हुआ होता तो वो आपके पौधे को बर्निंग कर सकता है। लिहाजा आप हमेशा ऐसा फर्टिलाइज़र यूज़ कीजिए जो कि अच्छे तरीके से फर्टिलाइज हुआ हो, वो ही आपके पौधों की सेहत के लिए सबसे बेहतरीन रहता है। तो आपने 50 से 60 ग्राम गाय का गोबर cow dung लेना है और फिर आपने उसको 500 मिलीलीटर पानी में डालकर अच्छे से मिक्स करके रख देना है। आपने किसी ऐसे बर्तन में इसको डाल कर रखना है जिसको आप अच्छे से कवर करके रख सकें।
इसको मजबूती के साथ बंद करके रखिएगा ताकि बाहर की हवा इसके अंदर ना जा सके। और फिर आप इसको एक से दो दिन के लिए ढांप कर रख दीजिए ताकि fertilizer अच्छे तरीके से रेडी हो सके। दो दिन गुजरने के बाद जब आप इसको खोलेंगे तो आपके पास एक ज़बरदस्त fertilizer रेडी होगा। लेकिन इसको आपने इस तरह से यूज़ नहीं करना है, आपने इसको डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है। इसके लिए आपने इसमें दो हिस्से पानी शामिल करना है। जितना भी fertilizer आपने यूज़ करना है, इसमें से अगर आपने एक गिलास fertilizer लिया है तो उसमें आपने दो गिलास पानी ऐड कर देने हैं और फिर अच्छे से इनको आपने मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद अब आपके पास ये fertilizer रेडी है। ये money plant की एक ऐसी खाद है जो कि पौधे को बहुत ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाएगी। आपके पौधे के पत्तों के साइज इंक्रीज होगा और इसकी जो ब्रांचें हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से निकलना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि जो cow dung होता है ये पौधे की सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होता है। इसमें बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है। Cow dung एक ऐसी खाद है जो कि आपके पौधे के पत्तों में हरा रंग लेकर आती है। आपके पौधे के पत्तों के रंग अगर ग्रीन है तो वो लश ग्रीन हो जाते हैं, क्योंकि ये पौधों के जो पत्ते हैं उसमें ग्रीनरी को मज़ीद बढ़ाता है। इसके साथ साथ ये पौधे के जो तने होते हैं इनको मजबूत करता है, इनको सेहतमंद बनाता है। और अगर आपके पौधे की ब्रांचें सेहतमंद नहीं हैं, कमज़ोर हैं, तो जब आप ये fertilizer यूज़ करेंगे तो इससे आपके पौधे के तने बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करना शुरू हो जाएंगे। उनमें पहले से ज़्यादा जान आ जाएगी, वो पहले से ज़्यादा ताकतवर हो जाएंगे और आपके पौधा बहुत ज़्यादा नई ब्रांचें निकालना शुरू कर देगा। क्योंकि जो गाय का गोबर होता है ये एक ऐसा fertilizer होता है जो कि मरे हुए पौधे में भी जान डाल देता है और ये पौधे को बहुत ज़्यादा सेहतमंद करता है। तो आप भी ये fertilizer अपने money plant के पौधे पर ज़रूर अप्लाई कीजिए और ये आप अपने तमाम उन पौधों में डाल सकते हैं, तमाम उन money plant में डाल सकते हैं जो कि आपने शीशे के जार या प्लास्टिक की बोतल में डाल रखे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो पानी में लगे हुए money plant होते हैं इनका हफ्ते में एक बार पानी चेंज करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप इसका पानी चेंज नहीं करते हैं तो पानी में फंगस पैदा हो जाता है और वो फंगस पौधे की जड़ों को नुकसान पहुंचाता है, जिससे money plant कभी भी ग्रो नहीं कर पाता और आपका पौधा डेड हो जाता है। इसलिए अगर आप money plant की अच्छी ग्रोथ को चाहते हैं और ये चाहते हैं कि आपका money plant पानी में बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करे, तो आप तकरीबन हर हफ्ते में एक बार इसका पानी ज़रूर चेंज कीजिए।
इससे आपके पौधे की हेल्थ बहुत अच्छी रहती है और बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करता रहता है। money plant 24 घंटे ऑक्सीजन देने वाला एक ऐसा पौधा है जो कि आपके बच्चों के और आपके घर वालों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। money plant घर में मुज़र असरात को जज़ब करने की सलाहियत भी रखता है। ये एक ऐसा पौधा है जो खुशकिस्मती की अलामत भी माना जाता है। तो आप इस पौधे को अपने घर में ज़रूर लगाइए। ये लगाना बहुत ही आसान है और बहुत ईजी टू ग्रो है। ये बहुत जल्दी नहीं मरता। money plant का पौधा ग्रो करता रहता है और नई नई ब्रांचें पैदा करता रहता है। आपको इसे नर्सरी से सिर्फ एक बार परचेज़ करना होता है, लेकिन दोबारा आपको इसको परचेज़ नहीं करना पड़ता क्योंकि इससे बहुत से नए पौधे तैयार हो जाते हैं। आप money plant के एक लीफ से बहुत से नए पौधों को तैयार कर सकते हैं। अगर आपने इस हवाले से कोई वीडियो देखनी हो तो आप मेरे यूट्यूब चैनल का विजिट कीजिए। इससे रिलेटेड मैंने बहुत सी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं, आप उनका विजिट ज़रूर कीजिए और उन वीडियो को वॉच कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वो वीडियोस भी बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। आपने ये फर्टिलाइज़र अपने पौधे को कब देना है? तो ये फर्टिलाइज़र आपने महीने में सिर्फ एक बार अपने पौधे को देना है। मैं एक बार फिर दोहरा देती हूँ, आपने ये फर्टिलाइज़र महीने में सिर्फ एक बार अपने पौधे को देना है। money plant को आप जब भी फर्टिलाइज़ किया करें, हमेशा शाम के टाइम पर किया करें। इससे money plant बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करता है, उसकी ग्रोथ बढ़ती है और वो बहुत ज़्यादा सेहतमंद हो जाता है। पौधे को कभी भी फर्टिलाइज दिन के टाइम में नहीं किया जाता। तो मुझे उम्मीद है कि आज की मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज के फर्टिलाइज़र के हवाले से अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो तो वो comment सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको उसका ज़रूर जवाब दूंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मेरी वीडियो बनाने का आपका बहुत शुक्रिया।